अशलाम्यकब्स जी जैसा कि मैंने अपसे वादा किया था कि मैं आपके लोग साथ ट्रूबर्शिटिंग स्क्यील्स अशेयर करते हूँ का आज मैं आपके लोगं के लिए रेके आँ कि हमने बूटेबल विन्डोस किस तरबनानी है यूबश्बी के तरूप यह आप विंडो 10 के लिए बना सकते हैं और विंडो 7 और 8 के लिए तो इसमें मैंने कुछ steps लिखती हैं सबसे पहले आपने command prompt में जाना है और वहाँ पर आपने यह command जो मैंने यहाँ पर mention किया हुई यहाँ पर जिस तरह मैंने यह mention तर्टीब में किया अब है इस तरह में सबसे पहले आपने time part डिस्क पार्ट लिखना है जहाँ पर जैसे आप डिस्क पार्ट लिखेंगे तो एक नई window open हो जाएगी डिस्क पार्ट ठीक है तो यह आपको basically किसलिए होती है कि आपको एक list लिस्ट शो कर देती है जहाँ आप लिखेंगे list disk तो एक आपके पास जो लिस्ट है आप devices की वह शो हो जाएगे आपको तो उसके बाद आपने वह select disk करना है जिसमें आप अपने इंस्टॉल करना चाते है window जैसे कि USB मतलब तो आप select disk 1 करेंगे जो मैं आप command दी होगी है select disk साथ में आपने one दे नहीं ठीक है अब आपकी disk 1 select हो गई है तो इसमें आप सबसे पहले हम इसको clean करेंगे तो आप इसके लिए सबसे पहले clean type करेंगे इसके बाद आपने लिखना है कि create partition primary यह मैंने type इसलिए लिखा हुआ है कि ताकि आपको पर चले कि आपने type करना है create partition primary तो यह आपकी primary partition बन गई है इसके बाद आपने क्योंकि जब partition बनाते है न तो हमने जब partition 1 होती है वह select करनी होती है क्योंकि इसमें window install होती है आपकी तो partition 1 select कर लेनी है आपने इसके बाद आपने क्या करना है कि इसको format करना है 32 FAT 32 system के तुरू sometime ऐसा होता है कि आप अगर FAT NTFS के तुरू भी कर लेती है तो चल जाता है लेकन sometime USBs को support नहीं करती तो जब यह आप command देंगे तो तकरीपन दो चार सेकंड में यह format हो जाएगी तो यह आपकी जो disk है वो ready हो जाएगी बज़ वेट करें जी यह successful का message आ गया है कि आपकी पार्टिशन है वो होगी है इसके बाद जी आपने इस जो पार्टिशन आपने बनाई थी प्रैम जी इसको active कमांड से अब जो पार्टिशन आपके active होगी है तो और अब आप exit कमांड से आप इसको exit कर जाएगी सिंपल जी अब आपकी usb bootable ready होगी है अब आपने simple आगे वाल जो कमांड आपको आई ऐससा फाइल चाहिए होती है वो आपने अनो जी मैंने डाउनलोड की होगी है तो जी मैंने डाउनलोड करके अब इसको ना विनरार के तुरू आप extract कर लें simple और ये फाइल आपने copy करक आपके उस ड्राइव में डालनी है इस तरह copy नहीं होगे तो पर आपको एक फोल्डर में इसको extract कर लें अब ये टाइम लेगा तकरिम पांच चार से पांच मिनिट आपको टाइम लेगा है अब ये एक्स्टरेट होगया फोल्डर आपका जहां simple आपने copy करना इसको और जाकि पेस्ट कर देना है ये तकरिम चार से पांच मिनट का काम है ये पेस्ट होजाएगा जैसे ये पेस्ट होजाएगा आपकी विंडो योईसबी है वो रेडी होजाएगी installation के लिए तो जिससे आप नॉर्मल योईसबी डाल के विंडो करते हैं इसी तरह आपने ये स्ट क्वेटर को रिस्टाट करना है और अपने USB प्लाग इन करना है और इस्टाल कर सकते हैं वेरी सिंपल यह आप इंज्वाय करें नॉर्मरी लोग इसके लिए सॉफ्टर इसमाल कर रहते हैं लेकर मैं रिकमेंड करता हूंगा अगर आपके पास सॉफ्टर नहीं है तो आपने बिसिक चार पाइंट कमांड से अपने USB को बुड़ बूड़ ना सकते हैं थैंक यू